नमस्कार दोस्तों, आप सभी का AshugkTrick चैनल में सभी का स्वागत है। आज अपने compound interest यानी चक्रवृद्धि ब्याज का पार्ट टू शुरू करने जा रहे हैं। इससे पहले मैंने पार्ट फर्स्ट डाला था, वो जिस बच्चे ने नहीं देखा पार्ट फर्स्ट देख लें, फिर पूरी तरह से पार्ट नंबर सेकंड समझ में आएगा। आप सभी का धन्यवाद। पार्ट वन में काफ़ी सहयोग रहा, बहुत सारे लाइक और व्यू देखने को मिले। तो पार्ट नंबर सेकंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें जिससे लाइव ज़्यादा से ज़्यादा आ सकें। जितने ज़्यादा लाइव आएंगे उतने ही टॉपिक यूट्यूब पर ज़्यादा से ज़्यादा कराए जाएंगे। तो पार्ट नंबर सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन सेम आज जो अपने क्वेश्चन करने जा रहे हैं उसमें आपको दर व समय दिया होगा दिया होगा। इसके अलावा लास्ट पार्ट फर्स्ट में सभी सवालों में अपने मूलधन दे रखा था, यानी प्रिंसिपल दिया हुआ था। आज जो क्वेश्चन करने हैं उसमें मूलधन न दे के इसके अलावा और कुछ दिया होगा, जैसे मिश्रधन आपके सवाल में दिया होगा, या तो या साधारण ब्याज दिया होगा, या चक्रवृद्धि ब्याज दिया होगा, या दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया होगा, या चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया होगा। इनमें से इनके अलावा कुछ भी दे के कुछ मर्जी पूछ सकता है। तो वो क्वेश्चन उसी एक ही टाइप से बॉक्स वाले तरीके से पूरा टॉपिक कैसे ख़त्म करेंगे वो अपने सवाल करने जा रहे हैं। तो सवाल नंबर फर्स्ट आज अपने सारे क्वेश्चन करेंगे जो प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं, SSC patwar मेंस लेंथी से लेंथी हर टाइप का क्वेश्चन क्लास में कवर करेंगे। आज पंद्रह बीस टाइप के क्वेश्चन कवर करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर आप सभी बच्चे देंगे। सभी बच्चे कमेंट में उत्तर देने की कोशिश करें, पेन कॉपी लेके हाथ में बैठे हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर देने देने की कोशिश करें। इसके अलावा ये पूरा टॉपिक एक ही तरीके से हो रहा है, इसलिए लगभग मैं इस इन सभी क्वेश्चन में कुछ टाइम कम दूंगा आपको। अगले टॉपिक से कंप्लीट टाइम दिया जाएगा। हर क्वेश्चन में दो मिनट या एक मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। उसके बाद मैं खुद सोल्व कराऊंगा। पूरे टॉपिक को कम से कम चार या पाँच बार निकालें घर पे बैठ के। इसके अलावा कोई भी डाउट हो तो कमेंट में लिख सकते हैं आप, कोई भी क्वेश्चन अलग समझना हो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में जैसे आपके दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, इसमें आपको दर दे रखा है चार परसेंट, समय दे रखा है दो वर्ष, और इसमें तेरह सौ बावन रुपये हो जाता है, यानी मिश्रधन हो जाएगा, हो जाता है, ये मिश्रधन कहलाता है। और अब आपसे पूछा है मूलधन, यानी मिश्रधन दे के मूलधन पूछे, फिर बॉक्स वाले तरीके से सारे सवाल कैसे करेंगे। इसके करने के और बहुत सारे तरीके हैं, दस से पंद्रह टाइप के। नेक्स्ट वीडियो में अगर आप चाहें भी और टाइप से भी करना चाहें तो सारे टाइप अपने पढ़ेंगे, अगले वीडियो में ये भी पढ़ सकते हैं। एक बार पूरा टॉपिक एक ही टाइप से कंप्लीट करने जा रहे हैं। अब इसमें कुछ नहीं करना, एक छोटी सी चीज़ का ध्यान रखना है। अब इस सवाल में मूलधन नहीं दिया तो अपनी तरफ से मूलधन मानना पड़ेगा, बस मेन इतना ही काम है। अब मूलधन मानने में कुछ मर्जी मान सकते हो आप, पूरे टॉपिक में सौ मान सकते हो, दस हज़ार मान सकते हो, लाख मान सकते हो, दो लाख मान सकते हो, परंतु मूलधन ऐसा मानना है, ऐसा मानना है मूलधन कि कैलकुलेशन कम से कम बने बॉक्स बनाते समय, कि पूरा टॉपिक कैलकुलेशन पर आधारित है, इसलिए कैलकुलेशन से बचने के लिए ये तरीका लगा रहे हैं। इसलिए मूलधन बनाने के लिए इसके फ्रैक्शन या बट्टा बनाएंगे। चार परसेंट का बट्टा होता है एक बट्टा पच्चीस, एक बट्टा कितना होता है पच्चीस। अब देखो मूलधन क्या मानना है। मूलधन अगर समय दो दिए तो ये नीचे वाली जो संख्या हर में इसका स्क्वायर करके मानना है। समय दो दिए तो स्क्वायर करना है, तीन दिए तो क्या करना है, क्यूब करना है। क्या करना है, क्यूब। चार दिए तो चौथी पावर कर देंगे। जैसे यहाँ समय दो दिया हुआ है तो पच्चीस का स्क्वायर यानी छह सौ पच्चीस रुपये अपने मूलधन मान लेंगे। अब वो सेम तरीका, इतना काम सेम सवाल बन जाएगा। मूलधन दिया हुआ है, दर और समय एक बार बॉक्स भरेंगे जल्दी सी, दो साल का बॉक्स मेरे साथ भरेंगे सारे बच्चे जल्दी। तो 625 का एक बट्टा पच्चीस क्या होता है पच्चीस, और यहाँ भी क्या आएगा पच्चीस। ये पहले साल का ब्याज आएगा, ये दूसरे साल का। पच्चीस का एक बट्टा पच्चीस निकालेंगे तो एक आ जाएगा। इतना काम हर क्वेश्चन में करना ही करना है, चक्रवृद्धि ब्याज का कोई सवाल आए। अब देखो पूरी मैथ एक ही तरीके से होती है। जो भी गिवन डेटा है, जो भी दिया होता है हमेशा ही ऊपर रहता है। पूरी मैथ में ये तरीका लागू होगा, पूरी मैथ एक तरीके से करेंगे, बट्टे में उसका रिलेशन यानी उसका संबंध आएगा। ये अनुपात की तरह ही होती है पूरी मैथ। इनटू में जो भी फाइंड आउट करना है या पूछा गया वो गुणा में लगा देंगे। जैसे अपने वाले सवाल में तेरह सौ बावन रुपये मिश्रधन दिया हुआ है, तेरह सौ बावन मिश्रधन दिया हुआ है। अगर ये मिश्रधन है तो बट्टे में अपना मिश्रधन आएगा, मूलधन है तो मूलधन आएगा, चक्रवृद्धि ब्याज है तो ब्याज आएगा, अंतर है तो अंतर आएगा, साधारण ब्याज है तो साधारण ब्याज आएगा। पूरी मैथ इसी तरीके से चलेगी। अब ये मिश्रधन दिए तो अपना मिश्रधन दो दो साल का कितना आएगा, अपने मूलधन मानना है छह सौ पच्चीस और ब्याज आया पच्चीस और पच्चीस पचास और एक इक्यावन, तो छह सौ पच्चीस और इक्यावन छह सौ छिहत्तर रुपये की वैल्यू आ जाएगी अनुपातों में। इंटू मान लो आपसे मूलधन पूछा है तो मूलधन अपने कितना माना था छह सौ पच्चीस, वो आप गुणा में लगा दो बस आंसर आ जाएगा। तो ये दो पर जाएगा तो बारह सौ कितना आ जाएगा पचास। तो आपका देखते ही अगर आप बिल्कुल पहली बार तैयारी कर रहे हो तो भी सभी बच्चों के समझ में आएगा, ये बारह सौ पचास आपका आंसर आ जाएगा, जो ऑप्शन नंबर चार है।
तो क्वेश्चन नंबर दो सभी बच्चे करेंगे अभी। क्वेश्चन इस इस टॉपिक में थोड़ा टाइम कम मिलेगा आपको करने के लिए, आप घर जाके दोबारा पूरा टॉपिक करें घर पे बैठ के आराम से, क्योंकि एक ही टाइप के सारे सवाल हैं, इसलिए मैं खुद अपनी तरफ से सारे सवाल करा रहा हूँ, जिससे टाइम भी कम लगेगा अपने को। तो क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे सारे बच्चे, जल्दी से जल्दी उत्तर दो, बहुत कम बच्चों के आंसर आ रहे हैं। और इस चैनल पे कॉन्स्टेबल, राजस्थान कांस्टेबल के बच्चे ज़्यादा हैं, ज़्यादा से ज़्यादा patwar, रीट और SSC के बच्चे जोड़ो, जिससे मैथ का और ज़्यादा से ज़्यादा लाइव आए क्लास में। सभी बच्चे शेयर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा, जितने ज़्यादा लाइव होंगे उतना ही बढ़िया तरीके से टॉपिक रह जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे एक बार सारे बच्चे, इसमें अच्छा क्वेश्चन है, SSC cgl लेवल में आया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर दो में आपको रेट दे रखी है पाँच परसेंट और दूसरे वर्ष का सेकंड ईयर का चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा आपको, दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज चार सौ बीस है और आपसे पूछा है धनराशि यानी मूलधन पूछा। अच्छा सवाल है, नया सवाल है, पर अपने कोई भी आए एक ही तरीके से करेंगे। अब देखो क्या करना है, वो सेम ही तरीका मूलधन मानना पड़ेगा। मूलधन मानेंगे तो पाँच का बटा बनेगा एक बटा बीस, और समय दूसरे साल यानी दो साल का ब्याज मान लो दिया हुआ है तो बीस का स्क्वायर मूलधन क्या मानेंगे चार सौ। बस अब बॉक्स भर दो, तो चार सौ का एक बटा बीस कितना होता है अभी पाँच परसेंट बीस ही होता है, यहाँ भी क्या आएगा बीस, और बीस का एक बटा बीस क्या होता है एक। ये एक दूसरा तरीका भी है, मूलधन न मान के भी अपने बॉक्स भर सकते हैं, बहुत जल्दी बॉक्स भर सकते हैं विद इन सेकंड। एक बार इस तरीके से पूरा टॉपिक करो, उसके बाद मैं एक थोड़ा बॉक्स भरने का दूसरा तरीका और बता रहा हूँ, एक सवाल में थोड़ा बता देता हूँ। इसमें मूलधन मानने की भी जरूरत नहीं पड़ती, दर आपने बट्टा बना लिया एक बट्टा बीस होता है, तो यहाँ इस बॉक्स में ब्याज आएगा हमेशा ही ऊपर वाला आएगा एक। अब एक का एक बटा बीस कितना होता है बीस, और यहाँ जो बीस आ गया यहाँ भी क्या रहेगा बीस, साधारण ब्याज क्या रहता है सेम। अब यहाँ वापस मूलधन निकालना है तो बीस का फिर एक बटा बीस निकालेंगे तो बीस में एक बटा बीस का भाग देंगे कितना आ जाएगा वापिस है चार सौ। बिना मूलधन माने भी इससे भी बॉक्स भर सकते हैं। कुछ एक बच्चों के समझ में आया होगा, बाकी बच्चों के ये नहीं आया। एक बार पूरा टॉपिक ऐसे ही करो, फिर और स्पीड बढ़ानी है तो इससे भी कर सकते हैं। बस ये बॉक्स भरने के बाद कुछ नहीं करना। अब आप देखो आपके सवाल में क्या दिया हुआ है, दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है। तो आप सभी के याद होगा ये साधारण ब्याज होता है पहली खड़ी लाइन का बीस और बीस चालीस। अगर साधारण ब्याज दिया हो, अगर ये चार सौ बीस साधारण ब्याज होता तो अपना भी साधारण ब्याज आता बीस और बीस चालीस। अगर ये चक्रवृद्धि ब्याज दिया होता तो पूरा आता बीस बीस चालीस और एक इकतालीस की वैल्यू होती। अगर ये अंतर दिया होता दो साल का तो एक की वैल्यू होती, परंतु ये वाला दिया हुआ है दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज।
तो दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना आएगा? बीस और एक कितना आएगा? इक्कीस। तो चार सौ बीस की वैल्यू कितने के बराबर है? इक्कीस। अब आपसे पूछा है मूलधन, तो मूलधन अपने कितना माना था? चार सौ। तो गुणा में क्या लगा देंगे? चार सौ। काटते ही आंसर आ जाएगा आपका चार दूनी आठ हजार आंसर आ जाएगा। तो आठ हजार ऑप्शन नंबर आपका है तीन नंबर ऑप्शन। तो इसको आप वीडियो दोबारा देखेंगे, एक बार देख समझते जाओ, दोबारा देख वीडियो दोबारा देखना, उसके बाद जो भी चीज़ समझ में ना आए वो दोबारा देखने से कंप्लीट समझ में आ जाएगी। फिर इनको नोट भी कर सकते हो आप रजिस्टर में, अच्छे से इनके नोट्स बना लो, फिर इन्हीं सवालों को बार बार निकालो। क्वेश्चन नंबर तीन करेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन, सभी बच्चे अपने अपने कमेंट में उत्तर दें। ज़्यादा से ज़्यादा वो बच्चे जोड़े जिनकी मैथ ठीक है या जो पहली बार मैथ कर रहे हैं, जो उत्तर दे सकते हैं, जो घर जाके पढ़ रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा लाइव जुड़े। क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर अभी तक नहीं आया, लगभग उत्तर दें जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन में देखो क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर तीन में मूलधन दे ही रखा है आपको चौंसठ सौ रुपये। ये सेम ही क्वेश्चन आ गया जो फर्स्ट वीडियो में किया था। दर पच्चीस परसेंट, समय डेढ़ वर्ष। आपसे चक्रवृद्धि ब्याज भी पूछा है और मिश्रधन भी पूछा है। ये क्वेश्चन एक इसलिए डाला यहाँ, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर अब मूलधन माने कि नहीं माने। अगर आप मूलधन मानना चाहो तो अब भी मान लो, उत्तर में अब भी फर्क नहीं पड़ेगा, पर मूलधन दिए फिर मानने की जरूरत ही क्या है। मान लोगे तो भी उत्तर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब तो आप जल्दी से दो साल का बॉक्स भर दो, सेम सवाल है ये। तो चौंसठ सौ का पच्चीस परसेंट या एक बटा चार निकालो। चौंसठ सौ का एक बटा चार सोलह सौ होता है, यहाँ भी क्या आएगा सोलह सौ, सोलह सौ का एक बटा चार होता है चार सौ। तो अब आपसे डेढ़ वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, तो एक साल का चक्रवृद्धि ब्याज सोलह है, दूसरे साल का आधा लेंगे, सोलह सौ का आधा होगा आठ सौ, चार सौ का आधा होगा दो सौ। तो सोलह सौ और आठ सौ चौबीस सौ और दो सौ छब्बीस सौ आपका चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। मिश्रधन पूछे तो मूलधन में चक्रवृद्धि ब्याज जोड़ देंगे। क्वेश्चन नंबर तीन हो गया। अब क्वेश्चन नंबर चार करेंगे सभी बच्चे। मैं सिर्फ प्रैक्टिस करा रहा हूँ इसलिए देखते जाओ, आपको नोट करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा स्पीड से चलेंगे। तो क्वेश्चन नंबर चार सभी बच्चे कमेंट में जल्दी से जल्दी उत्तर देंगे। दस या पंद्रह सेकंड के अंदर उत्तर आने चाहिए सभी बच्चों के। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में आपको दे रखा है, रेट दो दे रखी है सोलह से दो बटे तीन। सोलह से दो बटा तीन का मतलब होता है एक बटा छः। भिन्न जिनके भी याद नहीं है मैं याद कराऊंगा परसेंटेज टॉपिक में। कंप्लीट एक तो एक वीडियो बनाएंगे फ्रैक्शन कैसे बनाते हैं एक बटा छः। नहीं तो आप ऐसे ही बना सकते हो, सोलह तीन अड़तालीस और दो पचास बटा तीन, परसेंट हटाने के लिए बटे में सौ, पचास दूनी सौ, एक बटा कितना बन गया छः। समय आपको इसमें दिया हुआ है थ्री ईयर यानी तीन वर्ष, और अब की बार मिश्र धन दे रखा है आपको चौंतीस सौ तीस रुपये। ये बैंकिंग में आए हुए सवाल है, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर फ्रैक्शन आ जाए तो इस तरीके से होंगे कि नहीं होंगे, तो कंप्लीट वीडियो पूरा टॉपिक इसी तरीके से करेंगे। अब आपको क्या करना है, समय तीन हो तो छः का क्यूब करके मूलधन मानना है। तो छः का क्यूब आप सारे जानते हो दो सौ सोलह। ये इसलिए मान रहे हैं अभी बॉक्स में कैलकुलेशन कम से कम पड़े, वरना आप मूलधन कुछ मर्जी मान सकते हो यहाँ दो हज़ार, चार हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार। तो जल्दी सी बॉक्स भरेंगे। दो सौ सोलह का एक बटा छः निकालेंगे तो कितना आएगा अभी, छत्तीस आएगा क्या, छत्तीस ही आएगा। कैलकुलेशन में कुछ गलती हो जाए तो आप अपने आप सुधार कर सकते हो, क्योंकि ऑफलाइन बैच में तो बच्चे अपने आप करेक्शन करा देते हैं, ऑनलाइन में ये थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, कैलकुलेशन कई बार गलत हो जाती है। यहाँ भी छत्तीस आएगा, यहाँ भी छत्तीस आएगा, साधारण ब्याज छत्तीस का एक बटा छः छः आएगा, छः का डबल बारह, छः का एक बटा छः एक आएगा। अब आपके सवाल में चौंतीस सौ तीस रुपये मिश्र धन है, तो अपने भी बट्टे में मिश्र धन आएगा। मिश्र धन क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन अपने दो सौ सोलह माना, ब्याज छत्तीस तिया एक सौ आठ, एक सौ आठ छः, एक सौ चौदह बारह, एक सौ छब्बीस और एक सौ सताईस। और इंटू में आपसे सवाल में देखो क्या पूछा है, मान लो चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, चक्रवृद्धि ब्याज, तो चक्रवृद्धि ब्याज अपने लगा देंगे, ये कितना हो गया सारा एक सौ सताईस रुपये चक्रवृद्धि ब्याज है अपना। तो अब इनको काटेंगे तो चौंतीस सौ तीस के बटे में इनको जोड़ेंगे तो तीन सौ तिरानवे, ये देखो कटने वाला ही बनेगा इसमें, गुणा में एक सौ सताईस, ये कट गया तो बारह सौ सत्तर रुपये आपका चक्रवृद्धि ब्याज आ गया। इन कुछ एक सवालों में ऑप्शन नहीं दिए हुए हैं, प्रैक्टिस के लिए डाले हुए हैं, सिंपल ऑप्शन मिल ही जाएंगे सेम आपको। क्वेश्चन नंबर पाँच करेंगे सभी बच्चे। सबसे पहले उत्तर देखते हैं किन किन बच्चों के आ रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे उत्तर देने की कोशिश करें।
पेन कॉपी हाथ में रखें, उत्तर दें जल्दी से जल्दी। बच्चे अलग अलग सेंटरों से पढ़े हुए हैं फिर भी आंसर नहीं आ रहे हैं, सेम इजी से क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पाँच, इसमें रेट दे रखा है टेन परसेंट, समय दे रखा है तीन वर्ष, और तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज व साधारण ब्याज का अंतर दिया हुआ है इकतीस, और आपसे पूछा है मूलधन क्या होगा। तीन वर्ष के लिए इकतीस रुपए की राशि, अच्छा मूलधन आपको दे ही रखा है इकतीस रुपए की राशि, मूलधन आपको दे रखा है इकतीस रुपए, इकतीस रुपए की राशि पर दस परसेंट के लिए चक्रवृद्धि ब्याज व साधारण ब्याज का अंतर क्या होगा। तो अब तो सिंपल अपने निकाल ही सकते हैं। यहाँ इस क्वेश्चन को आप यूं बनाओ, क्योंकि ये तो इजी बन गया। मान लो आप यहाँ ऐसा आज एग्जाम में तीन वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर इकतीस दिया हुआ है, अंतर दे रखा है। मान लो चेंज कर रहा हूँ क्वेश्चन थोड़ा, क्वेश्चन नंबर पाँच को मैं चेंज कर रहा हूँ थोड़ा सा, इसमें मूलधन दे रखा है फिर तो इजी तरीके से निकाल ही सकते हैं अपने, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी अंतर दिया हो फिर मूलधन निकालना हो तो कैसे करेंगे वो देखो आप, फिर मूलधन कैसे निकालेंगे। तो अब देखो कुछ नहीं करना, अपने बॉक्स से करेंगे। दस का बट्टा होता है एक बट्टा दस, दस का क्यूब होता है, मूलधन मानेंगे हजार रुपये आ जाएगा। माना हुआ मूलधन है ये, फर्जी मूलधन है यूं समझो एक टाइप से माना हुआ है, टेम्परेरी मूलधन है अनुपातों में। तो तीन साल का जल्दी से बॉक्स भरेंगे, बॉक्स भरने की स्पीड बढ़ गई होगी, हजार का दस परसेंट सौ होता है, यहाँ भी सौ आएगा, यहाँ भी सौ आएगा, सौ का दस, दस, दस का डबल बीस, दस का दस एक। अब आपका इकतीस अंतर दिया हुआ है, अपना अंतर कितना है तीन साल का इकतीस ही है, इंटो में मान लो मूलधन पूछा है तो हज़ार आ जाएगा, तो इकतीस से इकतीस काटेंगे हज़ार रुपये। ये गलती से लिखा हुआ है सवाल में, सवाल यही था, अंतर ही दिया हुआ है ये, इंग्लिश मीडियम में शायद सही होगा ये। Difference between compound and simple interest three और टेन परसेंट इकतीस, इंग्लिश मीडियम में सही लिखा हुआ है, हिंदी में कुछ गलती है शायद, ये अंतर ही लिखा हुआ है, एग्जाम में अंतर ही आया हुआ है, तो हज़ार रुपये। अब इनके भी कई टीचर या कई बच्चे इनके सूत्र याद करते हैं या बेसिक तरीके से करते हैं सूत्र वाला। अब वो सूत्र बनते कहाँ से हैं वो भी मैं आज बता देता हूँ आपको। भी ये तीन साल के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का, जैसे दो साल का मान लो, मैंने जैसे मान लो मूलधन पी रुपए ले लिया, दर ले ली मैंने आर परसेंट, और समय मान लो दो वर्ष ले लिया। जो आपने आज तक रट्टा लगाया है चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर का सूत्र क्या होता है वो देखो अभी बना रहे हैं अपने। अब देखो सिंपल यही मान लो ये सवाल पूछा गया SSC में एक बार ऐसे सवाल पूछ भी सकता है। तो यहाँ अपने अंतर निकालना है तो पी का आर परसेंट निकालेंगे तो यहाँ क्या आएगा, पी आर बटे सौ आएगा, यहाँ भी क्या आएगा, पी आर बटे सौ आएगा। अब इसका निकालेंगे आर परसेंट, तो पी आर बटे सौ का अगर आर परसेंट निकालेंगे तो आर बटे में क्या आएगा, सौ। तो यही वो सूत्र होता है जो आप याद करते हो। दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज व साधारण ब्याज का अंतर का सूत्र होता है पी आर स्क्वेयर बटे में सौ गुणा में सौ। ऐसे ही तीन साल का पहले लिखवाया था, वो भी तीन साल का चार साल का कुछ मर्जी बना सकते हैं अपने, इसी एक तरीके से बना सकते हैं सारे फॉर्मूले। चार साल के अंतर का भी बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स सभी बच्चे करेंगे, जल्दी से उत्तर देंगे, कौन देगा उत्तर। क्वेश्चन नंबर सिक्स थोड़ा सा स्पीड में पढ़ाऊंगा क्योंकि सेम मेथड है, सेम तरीका है, सवाल से कोई लेवल का है, इसी तरीके से होंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में सिक्स में रेट दे रखी है फोर परसेंट, टाइम दे रखा है दो वर्ष, निश्चित <coughs> राशि पर साधारण ब्याज व चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर चार रुपये है। साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का ये दो साल का आ गया अंतर का, तो अपने सूत्र लगाने की कोई जरूरत नहीं है, आपसे मूलधन ही पूछा है, कुछ नहीं करना। बॉक्स भरेंगे, चार का बटा बनाएंगे एक बटा पच्चीस, यहाँ छोटा सा मूलधन मानेंगे, मूलधन पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस, बस दो साल का जल्दी सी बॉक्स भरेंगे। छः सौ पच्चीस का एक बटा पच्चीस पच्चीस, यहाँ भी पच्चीस, पच्चीस का एक बटा पच्चीस एक आ जाएगा। तो अंतर आपको दिया हुआ है चार, अपना अंतर आया एक, चार की वैल्यू क्या आएगी एक गुणा में छः सौ पच्चीस। देखते ही उत्तर आएंगे सभी बच्चों के। चौबीस सौ और सौ पच्चीस सौ आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक आपका उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सात करेंगे सभी बच्चे, कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा उत्तर। और जो आपके ग्रुप में मैथ से जुड़े हुए बच्चे हैं, जो patwar, रीट, सेकंड लेवल, SSC, इसके अलावा जो भी राजस्थान कंपटीशन या सेंटर या बैंक की भी तैयारी कर रही हो, इसी तरीके से सारे सवाल कर सकते हैं। उन बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ें। क्वेश्चन नंबर सात का अभी तक किसी का उत्तर नहीं आया। क्वेश्चन नंबर सात देखें, रेट दे रखी है पचास परसेंट, समय अब थोड़े चेंज हो गए, अच्छे लेवल के सवाल आ गए, एक वर्ष और चार माह, जो नॉर्मल बुक में अभी तक इस, इस टाइप के क्वेश्चन नहीं है। और आपको अमाउंट दे रखा है मिश्रधन बयालीस सौ, सीजीएल मेंस तक क्वेश्चन डाले हुए हैं इसमें बयालीस सौ रुपये। तो आपसे मूलधन पूछ ले, चाहे कुछ मर्जी पूछ ले, चक्रवृद्धि ब्याज पूछ ले, यूं समझो बॉक्स बनाने के बा-, बाद ये बाईपास ही बन जाती है। आप कहीं जा सकते हो, जयपुर, चंडीगढ़, पाकिस्तान भी जा सकते हो बॉक्स बनाने के बाद, वापस नहीं आना पड़ेगा। अब आपको कुछ नहीं करना, इसका मूलधन मानना है, पचास का बट्टा होता है एक बट्टा दो, तो मूलधन समय एक और दो के बीच दिया हो तो दो का स्क्वायर चार रुपये मान लो। यहाँ एक थोड़ा सा ध्यान और रखो, वैसे चार मान लो उत्तर गलत नहीं आएगा। अपने जो भी बॉक्स बनाएंगे उसका चार महीने का ब्याज लेंगे, यानी उस बॉक्स का एक बटा तीन जरूर लेंगे अपने। एक बटा तीन लेंगे तो तीन से कटने वाली संख्या और रहनी चाहिए मेनली। इसलिए ऐसा कोई सवाल आ जाए दो महीने, तीन महीने, चार महीने, बिल्कुल ही कैलकुलेशन से बचना है ना, तो ये जो मूलधन है ना, ये जो बट्टा बनता है इससे गुणा करके चार तिया बारह मान लो। अब कभी भी बट्टे में नहीं जाएगा, पॉइंटों में नहीं जाएगा। चार से भी बाई चांस नहीं जाता इस सवाल में, क्या पता जाए नहीं जाए, अपने चेक भी कर लेते हैं एक बार, चार मान के कर लेते हैं। अगर पॉइंटों में गया तो तीन से गुणा करके मान लेना, अगर जाएगा तो उससे उत्तर तो फिर भी आएगा। जैसे चार का जल्दी से बॉक्स भरेंगे दो साल का, चार का एक बटा दो दो होता है, यहाँ भी दो और ये एक, बड़ा जल्दी बॉक्स भर सकते हैं। बयालीस सौ मिश्र धन दिया हुआ है, मिश्र धन है तो अपना मिश्र धन ही आएगा बट्टे में, ये तो समझ में आ गया होगा सभी के। अपना मूलधन कितना दिया हुआ है चार, और मिश्र धन क्या होता है मूलधन प्लस ब्याज। तो ब्याज लेंगे अब की बार एक वर्ष और चार महीने का ही, एक साल का ब्याज पूरा है दो, दूसरे साल में एक साल का ब्याज नहीं लेना, कितने महीने का ब्याज लेना है चार महीने का, और चार महीने का ब्याज लेना है तो इसका मतलब कितना लेना है एक बटा तीन। तो ये आपके बाई चांस सेट बैठ गया कटने वाला, हो सकता है कई सवाल में नहीं बैठे, आप चार तिया बारह मान लेते तो पक्का ही सेट बैठता। अब चलो आपका लक साथ दे रहा है, सही बैठा है, दो और एक तीन, तीन का एक बट्टा तीन लेंगे तो एक रुपया ये हो गया, तो ये आपका मिश्रधन हो गया सारा ही। तो चार और दो छह और एक सात रुपये आपका मिश्रधन हो गया। इंटू में मान लो मूलधन पूछे तो चार लगा देंगे, चक्रवृद्धि ब्याज पूछे तो दो और एक क्या लगा देंगे तीन लगा देंगे। तो मान लो आपसे एक बार मूलधन ही पूछा है तो गुणा में क्या लगाएंगे चार, तो चार और दो छः और एक सात से काटेंगे, सात छिका बयालीस, छः चौके कितना आ गया चौबीस सौ रुपये। कुछ मर्जी पूछे वो ही यहाँ गुणा में लगा दो, बस सारे सवाल हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर आठ करेंगे सभी बच्चे। ये थोड़ा हिंदी मीडियम में टाइप नहीं हुआ, गलती से कट गया, इंग्लिश मीडियम में उत्तर दें, इतनी इंग्लिश आनी चाहिए आप सभी को। क्वेश्चन नंबर आठ, सबसे पहले आंसर कौन देगा?
उत्तर बहुत ही कम बच्चों के आ रहे हैं, आंसर ज़्यादा से ज़्यादा आनी चाहिए वरना लेवल फिर घट जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट पाँच परसेंट, समय दो वर्ष। The compound interest certain sum of money invested for two year five percent per annum, per annum का मतलब वार्षिक, तीन सौ अट्ठाईस रुपये, यानी चक्रवृद्धि ब्याज आया वो तीन सौ अट्ठाईस रुपये। अब की बार चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है। और अब आपसे मान लो same interest, simple interest on the sum the same rate and same period of will be, यहां से साधारण ब्याज पूछा आपसे, दर भी सेम है और समय भी सेम है। अच्छा सवाल है। अब कुछ एक बच्चे क्या करते हैं, लगभग बच्चे कुछ है क्या, पहले यहां से चक्रवृद्धि ब्याज से मूलधन निकालेंगे, फिर वो सूत्र लगा के फिर साधारण ब्याज से निकालेंगे, जिससे डबल काम हो जाएगा। पर अपने ऐसा नहीं करेंगे, पूरा टॉपिक बॉक्स से करेंगे एक ही तरीके से। इतने कोई फेरे देने की जरूरत नहीं है, पहले मूलधन निकालो फिर साधारण ब्याज निकालो। आपका काम इतना है, दर और समय दिखते ही पाँच का फ्रैक्शन बनाओ, एक बटा बीस होता है तो मूलधन चार सौ मानो। आप और जल्दी भर सकते हो, कोई मानने की जरूरत नहीं है। मैं जैसे मैं इस बॉक्स को भरता हूँ तो मैं यूं भरता हूँ, जैसे ये वाला यहाँ रहेगा, एक का एक बटा बीस बीस आएगा, यहाँ भी बीस आएगा, और बीस का एक बटा बीस कितना होता है चार सौ। इतना उल्टा भी भर सकते हो। ये नए समझ में आए तो अगले वीडियो में और बताऊंगा। एक बार इसी तरीके से करो, क्योंकि ज़्यादा स्पीड के चक्कर में कहीं समझ में ना आए। एक बार मूलधन मान के कर लेना, आपसे कोई दिक्कत नहीं है। अब आपके सवाल में देखो चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है तीन सौ अट्ठाईस, कोई दिक्कत नहीं है, कैसा ही सवाल आई। चक्रवृद्धि ब्याज है तो अपना भी चक्रवृद्धि ब्याज अनुपातों वाला चालीस एक इकतालीस कटने वाला आएगा, और साधारण ब्याज पूछे तो बीस और बीस कितना हुआ चालीस, देखते ही उत्तर आ गया, क्या दिक्कत है अभी। ये आपको शायद पता ही होगा, आठ पर जाएगा, आठ चौका बत्तीस, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर एट नंबर फिर करेंगे, गलती से लग गई numbering same. Eight number question फिर करेंगे, एक क्वेश्चन और है नेक्स्ट, अच्छा क्वेश्चन है, सभी बच्चे उत्तर देंगे। ये कुछ नोर वाले बच्चों के उत्तर आ रहे हैं, बाकी उत्तर नहीं आ रहे भाई, तो ज़्यादा से ज़्यादा उत्तर दें, ग्रुप में शेयर करें, फिर आगे टॉपिक रह जाएगा अभी, ज़्यादा से ज़्यादा अगर लाइव आए तो। तो क्वेश्चन नंबर एट फिर है, गलती से नंबरिंग चेंज कर सकते हो आप। इसमें बोला है पहले साल के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो तैंतीस ही एक बटा तीन, आप जानते होंगे एक बटा तीन होता है, नहीं जानते तो भी मैं याद कराऊंगा बाद में। दूसरे वर्ष के लिए जो रेट है वो साढ़े बारह परसेंट है, अच्छा सवाल है अभी। और दो वर्ष के लिए जो मिश्र धन है वो तीन सौ नब्बे है। तो यहां आपसे मूलधन या चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है।
तो जल्दी से उत्तर देंगे, अपने कुछ करना नहीं है। साढ़े बारह का मतलब होता है एक बटा आठ, एक बार याद नहीं है तो मैं लिख देता हूँ एक बटा आठ होता है। अब आपको मूलधन मानना है, मूलधन कोई मर्जी मान लो, आप आठ या चौबीस ही मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, तो भी कटने वाला बनेगा। चौबीस मानेंगे, दो साल का जल्दी से बॉक्स भरेंगे, तो यहाँ दर भरेंगे एक बटा तीन और यहाँ भरेंगे एक बटा आठ। तो चौबीस का एक बटा तीन निकालें तो कितना आएगा अभी, चौबीस का एक बटा तीन आठ आ जाएगा, और चौबीस का एक बटा आठ निकालेंगे तो क्या आएगा, तीन आएगा। अब अपने ये वाला बॉक्स भरना है तो आठ का एक बटा आठ निकालेंगे क्या आएगा, एक। मैंने ये देखा यूट्यूब पर बहुत सारे टीचर इसको बहुत सारे अलग अलग सूत्र सात्र लिख के पता नहीं कैसे कैसे तरीके लगा रहे हैं। अब ये अपने अभी तक जितने सवाल की एक तरीके से चल रहे हैं, अब कोई दिक्कत ही नहीं है। मिश्रधन दिया हुआ है तीन सौ नब्बे, तो बट्टे में अपना भी मिश्रधन आएगा। अपना मिश्रधन क्या होता है, अपना मूलधन कितना दिया हुआ है, माना हुआ है चौबीस, और अपना ब्याज कितना आएगा देखो आठ तीन ग्यारह और एक बारह, तो इंटू में आपसे मान लो मूलधन पूछा तो गुणा में क्या लगा देंगे चौबीस, तो तीन सौ नब्बे बटे चौबीस और बारह कितना आया छत्तीस गुणा में चौबीस, बस काटते ही उतरा जाएगा। बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, तीन से काटा तेरह, तेरह दूना छब्बीस, यानी दो सौ साठ रुपये आपका क्या आ जाएगा मूलधन। तो देखो कितनी दर अलग अलग आ जाए, सेम आ जाए, अपने कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हर टाइप का क्वेश्चन अभी कर सकते हैं इसी तरीके से। अभी इस टाइप के अभी और कुछ सवाल करेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अब की बार वीडियो सिर्फ तीस ही मिनट के रखे जाएंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, लाइक करें और सभी का धन्यवाद।